Down and launch of P S L V C fifty-seven Aditya L one mission.
Three, two, one, zero.
सफल लॉन्चिंग के बाद आदित्य एल वन अंतरिक्ष में क्या करेगा, अब सबको ये जानना जरूरी है। लॉन्च से एल वन तक की यात्रा में आदित्य एल वन को करीब चार महीने लगेंगे। आदित्य एल वन सूर्य तक नहीं, अंतरिक्ष के लैग्रेंज पॉइंट यानी एल वन कक्षा में स्थापित किया जाएगा, जिसकी धरती से दूरी पंद्रह लाख किलोमीटर है, जबकि सूर्य की पृथ्वी से दूरी एक सौ पचास मिलियन किलोमीटर है। सूर्य के अध्ययन के लिए एल वन पॉइंट इसलिए चुना गया है क्योंकि यहां से सूर्य पर सातों दिन चौबीसों घंटे नजर रखी जा सकती है। ग्रहण के दौरान भी वैज्ञानिकों के मुताबिक ये सूर्ययान सूरज के किनारों पर होने वाली तपिश का पता लगाएगा। सूरज के किनारों पर उठने वाले तूफानों की गति भी देखेगा। सूरज के तापमान के पैटर्न को समझने और सूरज के वायुमंडल की जानकारी भी जुटाएगा, जबकि पृथ्वी पर आने वाली सूरज की किरणों से मौसम पर पड़ने वाले असर का भी पता लगाएगा। यही नहीं, इस मिशन के दौरान सूर्य के कोरोना का भी आदित्य एल वन गहरा अध्ययन करेगा।
जैसे पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है, ये भी उसी हिसाब से सूर्य के चारों ओर घूमेगा और लेकिन हर समय ये सूर्य को देखता रहेगा। एक किस्म से आप इसे कहिए ये सूर्यमुखी सैटेलाइट है और इस इसमें कुछ इंस्ट्रूमेंट्स रखे हैं जो सूर्य के विभिन्न पहलुओं का अध्ययन करने के लिए हैं। उनमें से जो प्रमुख है वो सूर्य के कोरोना का अध्ययन करेगा, जो कि इसका सबसे बाहरी बहुत ही गर्म वातावरण है जिसको आमतौर से हम नहीं देख सकते हैं।
श्रीहरिकोटा से प्रणय उपाध्याय के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, जी मीडिया।
Zee News.